So hello everyone, welcome to the session. मैं राहुल मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जल्दी जल्दी सब लोग क्लास में आ जाएंगे, जुड़ जाएंगे और क्लास की शुरुआत हम गाइस यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो अपना टाइम हो चला है, यानी कि आठ बज आठ बज चुके हैं गाइस और आठ से नौ तक अपनी क्लास होने वाली है। तो सब लोग जल्दी जल्दी क्लास में जुड़ जाइए और क्लास की शुरुआत हम यहाँ पे कर लेते हैं। और ये क्लास गाइस स्पेशली किसके लिए है, MPPGCL के लिए, यानी कि जेई और AE। आप अगर MPPGCL की तैयारी कर रहे हैं या फिर आरआरबी जेई की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए भी है खास। तो इस क्लास से जुड़ना मत भूलें, सब लोग जल्दी जल्दी क्लास में आ जाइए, इस सेशन को फटाफट शेयर करेंगे और अपने दोस्तों के साथ जुड़ जाएंगे जल्दी जल्दी क्लास में। तो आप सभी का अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, welcome करता हूं आपकी अपनी सुपर कोचिंग टेक्स्ट बुक में गाइस। तो ये है हमारा टेलीग्राम का चैनल, आप इसे जरूर जरूर फॉलो कर लीजिएगा। इसको फॉलो करने से आपको मिल जाएगा बहुत सारा एडवांटेज, यानी कि जो भी क्लास मैं यहाँ पे पढ़ाता हूँ सबकी पीडीएफ आपको टाइमली वहां पे मैं प्रोवाइड कर देता हूं। तो आपको जब पीडीएफ मिल जाती है तो गाइस आपके पास हो जाता है क्वेश्चन का बैंक और आपको तैयारी करने में हो जाती है बहुत आसानी, ठीक है। तो चलिए, ये है मेरा टेलीग्राम का link, Rahul Mishra sir Testbook और testbook engineering, आप इसे जरूर कर लीजिए फॉलो, आपको इससे मिल जाएगा बहुत सारा एडवांटेज, बहुत सारा फायदा। तो चलिए एक बार सेशन को फटाफट शेयर कर देते हैं, जल्दी जल्दी रैपिड फायर में क्वेश्चन यहाँ पे करने वाले हैं। आप मुझे बताइए क्या आवाज आ रही है dear? Everyone sound clear, sound clear, sound clear, sound clear? सब लोग मुझे बताइए साउंड क्या क्लियर आ रही है डियर? ठीक है, तो चलिए यहाँ पर साउंड क्लियर आ रही है तो कोई बात नहीं। और ये हमारा डेली का शेड्यूल है, लाइक MPPGCL की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं। सो गाइस, गौरव जी देखते यार थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट मैं कोशिश करता हूँ गौरव, मैं थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है डियर सारे आंसर को टिक करना, क्योंकि क्वेश्चन बहुत लंबे होते हैं तो आंसर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फिर भी मैं देखता हूँ, चलो आज से कोशिश करता हूँ। सो गाइस, टारगेट हमने लॉन्च किया है MPPGCL 2023 का, जिसमें टेक नॉन टेक आपको बैच पूरा मिल रहा है with all the details, like सारे फैकल्टी, सारे सूरमा, सारे एक्सपर्ट यहाँ पे हैं आपकी डाउट को लेने के लिए। शिव सर जीके की क्लास लेने के लिए, हिमांशु सर क्वांट के लिए तीन बजे दोपहर में, ये शिव सर की क्लास एक बजे दोपहर में। राहुल मिश्रा सर मैकेनिकल के हैं, राहुल मिश्रा सर मैकेनिकल के हैं, आप जानते होंगे शायद, तो ये इनकी क्लास चलती है आठ बजे लाइक रात में। अतुल सर आपकी क्लास लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की, जो बच्चे इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, जो बच्चे इलेक्ट्रिकल के हैं मोहित सर से पढ़ेंगे और रात को दस बजे। अतुल सर की क्ला, क्लास शाम को छह बजे, और वैभव सर सिविल के लिए रात को नौ बजे से। ठीक है, ठीक है डियर, मैं देखता हूं, बिल्कुल यहीं पे सेव कर दूंगा, आप टेंशन बिल्कुल ना लें। तो चलिए गाइस, AE JE की क्लास की स्टार्ट करते हैं। अगर आपको AE JE का कोई भी कोर्स चाहिए, लाइक टेक्स्ट बुक की सुपर कोचिंग से अगर आपको करना है कुछ खास प्रिपरेशन पूरा डिटेल में, तो आप सारे फैकल्टीज का एडवांटेज ले सकते हैं एक सिंगल कोर्स स्ट्रक्चर में, एक सिंगल कोर्स में। बस आपको AE JE के लिंक पे जाना है, लाइक बाय now करिए, यहाँ पर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके AE JE Mechanical पे जाइए, बाय now करिए, ये कोड यूज करिए और ले जाइए 25% तक का लगभग डिस्काउंट, और साथ में कुछ एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी आपको मिलने वाली है। सो गाइस, जल्दी जल्दी इस ऑफर से जुड़ें और अपनी तैयारी को सुदृढ़ करें, मजबूत करें, ठीक है। चलिए सो गाइस, आज का जो क्वेश्चन मैं सेशन लेके आऊं, मैं पहले आपको बता दूं कि मैंने देखा कुछ पेपर्स, मैंने देखे प्रीवियस ईयर के, कुछ वीडियोस देखे प्रीवियस ईयर के, पेपर्स भी देखे, तो उसमें मैंने देखा कि आपका जो फ्लाईव्हील का क्वेश्चन था वो पिछले सालों में कई बार बहुत ज्यादा पूछा गया। तो मैं फ्लाईव्हील का थोड़ा सा आपको ज्यादा यहाँ पे क्वेश्चन करा दे रहा हूँ, वही क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आते हैं, और कुछ इसमें न्यूमेरिकल भी होंगे और कुछ थ्योरेटिकल भी होंगे। उसके बाद हम करेंगे बाकी कुछ और मिक्स्ड सेशन, आठ से दस क्वेश्चन फ्लाईव्हील से, बाकी सेशन उसके बाद। चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, सब लोग जल्दी जल्दी इसका आंसर कर दीजिएगा।
चलिए तो शुरू करते हैं आज का सिलसिला प्रश्नों का, और पहला क्वेश्चन आपकी इसके ऊपर स्क्रीन के ऊपर ये रहा। फंक्शन ऑफ फ्लाईव्हील क्या होता है गाइस? गुड इवनिंग एवरीवन, सभी का गुड इवनिंग, स्वागत है। लकी गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है डियर। चलिए फ्लाईव्हील का फंक्शन क्या होता है बताइए। To maximum constant speed, to reduce the fluctuation of speed, both A and B, none of the above. Answer करेंगे सब लोग फास्ट, जल्दी से जल्दी। यस, तो मैक्सिमम गाइस, टू मैक्सिमम नहीं, कांस्टेंट स्पीड को क्यों बढ़ाएगा भाई? फ्लाईव्हील कांस्टेंट स्पीड को क्यों छेड़ेगा यार? स्पीड अगर ऑलरेडी कांस्टेंट है उसको क्यों बढ़ाएगा भाई, क्यों बढ़ाएगा? जान थोड़ी ना लेनी है। क्या करेगा, क्या हो जाएगा डियर? इसका आंसर आ जाएगा बी आ जाएगा, reduce the fluctuation of speed. क्या करेगा फ्लाईव्हील, क्या करता है? फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड को रिड्यूस कर देता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कीबोर्ड का साउंड नहीं आ रहा डियर, थोड़ा सा कुछ चलो आंसर करो fast. For minimising speed fluctuation of engine as a prime mover it must have. For minimising the fluctuation of speed at as a prime mover it must have. Remember guys, आपसे क्या पूछा है? As a prime mover, as a prime mover. ठीक है, तो फटाफट सब लोग आंसर करिएगा जरा जल्दी जल्दी, बताइए इसका आंसर क्या आ जाएगा। ओके, सो यहां पे देखिए, for minimising the speed fluctuation of an engine as a prime mover it must have a governor provided in the system. देखिए अगर आपको इंजन की फ्लक्चुएशन को मिनिमाइज करना है as a prime mover, prime mover का मतलब होता है, नहीं dear, no no no, it is not flywheel, it is not flywheel, it is not flywheel dear, it is the prime mover, it is the prime mover. Prime mover मतलब होता है इंजन को पहले कौन चलाएगा, इंजन पहले तब चलेगा जब इंजन पे लोड का वेरिएशन होगा। देखो पहले इंजन पे लोड का वेरिएशन होगा, उसके बाद इंजन की स्पीड कांस्टेंट करेगा गवर्नर, तब इंजन के अंदर का फ्लक्चुएशन आप देखेंगे। आपको फ्लाईव्हील की जरूरत इंजन के अंदर पड़ती है, इंजन के बाहर के लिए नहीं। प्राइम मूवर मतलब जो इंजन को घुमाएगा उसको बोलते हैं गवर्नर। जब भी प्राइम मूवर दिया होगा गाइस, आप क्या लगाएंगे answer? Governor. Engine as a prime mover, governor क्या करता है, इंजन पे जब लोड बाहर से वेरी करता है तो इंजन की स्पीड को कांस्टेंट रखता है, ठीक है। और फ्लाईव्हील क्या करता है, इंजन के अंदर की गंदगी को साफ करता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नहीं डियर, साउंड आ रही है क्या? कुछ साउंड आ रही है? ऐसा हो रहा है क्या? कुछ एक्स्ट्रा साउंड आ रही है? नहीं मुझे तो नहीं लग रहा यार, देखते हैं, एक सेकंड रुकिएगा, मैं देख लेता हूं एक बार।
एक सेकंड में देख लेता हूँ डियर। आप इसका आंसर करिए। In which of the following is a flywheel generally employed. तो फ्लाईव्हील जनरली किसमें एम्प्लॉयड होता है? ठीक है, तो किसमें आता है गाइस? लेथ में, इलेक्ट्रिक मोटर में या पंचिंग मशीन में। किसमें एम्प्लॉय होता है? पंचिंग मशीन में। किसमें एम्प्लॉय होता है? पंचिंग मशीन में। चलो डियर मैं एक मिनट देखता हूं, मुझे एक सेकंड देना, मैं चेक कर लेता हूं एक बार कहां का साउंड आ रहा है ये। ठीक है, चलिए, तो फ्लाईव्हील किसमें एम्प्लॉय करते हैं गाइस? पंचिंग मशीन में। देखिए जब पंचिंग मशीन करते हैं ना, तो पंचिंग मशीन में हम रैम को चलाने के लिए, ये जो आपका पंचिंग प्रेस होता है ये रैम से मोटर से कनेक्ट होता है, यहाँ पे व्हील्स लगे होते हैं। इस व्हील्स को चलाने के लिए हम क्या करते हैं, फ्लाईव्हील का यूज करते हैं। ये फ्लाईव्हील एनर्जी को स्टोर कर लेता है, ठीक है, एनर्जी को स्टोर कर लेता है। उसके बाद क्या करता है, पंच को एक्स्ट्रा मूवमेंट देता है। तो फ्लाईव्हील का पंचिंग प्रेस में बहुत बड़ा योगदान होता है। एक सेकंड मुझे देना डियर। हाँ कुछ ऐसा आ तो रहा है डियर, बट बीच बीच में आ रहा है, I don't know क्यों आ रहा है, कुछ ऐसा आ रहा है बट uh, नहीं नहीं कीबोर्ड का साउंड नहीं है डियर, वो वो कुछ और है। चलिए तो देखते हैं क्या है ये। <clears throat> अगले क्वेश्चन बात है, match list one with list B. चलो एक सेकंड मुझे देना गाइस, मैं चेक करता हूँ कुछ अगर आ रहा हो तो। अभी ठीक है, अभी आ रहा है क्या? अभी आ रहा है ना? ओके, अभी भी आ रहा है ना? ओके, यस और नो? अभी आ रहा है क्या? पहले हाँ ना बोले यार, अभी आ रहा है यस और नो? अभी ठीक है? Is it clear और नॉट? अभी नहीं आ रहा, चलो ठीक है, okay. Match list one with list two and select the correct answer using the codes given below. चलिए बताइए, फ्लाईव्हील गाइस किसके आ, किस लिए यूज होता है? तो फ्लाईव्हील होता है टर्निंग मोमेंट डायग्राम को कंट्रोल करने के लिए। फ्लाईव्हील किसको कंट्रोल करता है? टर्निंग मोमेंट को। किसको? टर्निंग मोमेंट को। गवर्नर किसको कंट्रोल करता है guys? Speed control on par with load. Par with load मतलब जब लोड का फ्लक्चुएशन होता है, जब लोड का फ्लक्चुएशन होता है तो गवर्नर क्या करता है? स्पीड को कंट्रोल करता है, तो ये गवर्नर होता है। क्रिटिकल स्पीड को हम किससे निकालते हैं गाइस? डंकले मेथड से निकालते हैं। और इनर्शिया फोर्स किससे निकालते हैं? डी लैम्बर्ट प्रिंसिपल। यानी कि अगर आप देखेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा टू फोर और लाइक वन एंड थ्री, two four one three ना, two four one three, yes two four one three कहाँ है? Two four one three option D में है, इसको लगा दीजिए सही ऑप्शन। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
हाँ बता दिया करो यार, साउंड वाउंड आए तो, साउंड वाउंड आए तो बता दिया करो, ठीक है। और एक बार गाइस सब लोग सेशन को लाइक कर देंगे जल्दी जल्दी जो नए बच्चे हैं, और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। एक घंटे की अपनी क्लास होने वाली है आठ से नौ तक, जिसमें से बारह मिनट बीत चुके हैं और आपके पास अड़तालीस मिनट की क्लास और है। In four stroke IC engine the turning moment during the compression stroke. Guys ये सारे क्वेश्चन आपकी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं कहीं ना कहीं किसी न किसी पेपर में, तो आप बिल्कुल ध्यान से इसको करेंगे। आसान आसान सा क्वेश्चन है, ऐसा कोई टफ भी नहीं है। अब four stroke IC engine the turning moment during the compression stroke. तो आप समझिए कि जो आईसी इंजन होता है ना, इसका जो टर्निंग मोमेंट होता है, टर्निंग मोमेंट डायग्राम आप कैसे बनाते हैं, देखिए गाइस ये आपका सक्शन होता है, ये आपका क्या है सक्शन, ये पूरा है कंप्रेशन, ये पूरा कंप्रेशन होता है, क्या होता है कंप्रेशन। इसके बाद ये आपका होता है एक्सपेंशन, और इसके बाद आपका होता है एग्जॉस्ट, क्या होता है एग्जॉस्ट। तो आपका देखिए ये जो कंप्रेशन होता है ये कंप्लीट नेगेटिव होता है, क्या होता है कंप्लीट नेगेटिव। एक्सपेंशन क्या होता है complete positive. Compression complete negative, expansion complete positive होता है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका आ जाएगा नेगेटिव थ्रू आउट, क्या आ जाएगा नेगेटिव थ्रू आउट। क्या पूछा है कंप्रेशन स्ट्रोक के बारे में पूछा है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। चलो भाई आंसर कर देते हैं। और चलिए बताइए, in case of a flywheel the maximum fluctuation of energy is the, yes maximum fluctuation क्या है डियर, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन क्या होता है, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन यानी कि fluctuation above and below the mean torque line, ये आपका मैक्सिमम फ्लक्चुएशन है। क्या है आपका difference between the maximum and minimum energies. Maximum energy यहां, मिनिमम एनर्जी यहां। मैक्सिमम एनर्जी कब, जब फ्लाईव्हील एनर्जी को स्टोर करेगा। मिनिमम एनर्जी कब, जब फ्लाईव्हील एनर्जी को डिलीवर करेगा, तो उसकी एनर्जी मिनिमम हो जाएगी, और जब स्टोर करेगा मैक्सिमम हो जाएगी। तो मैक्सिमम एनर्जी और मिनिमम एनर्जी के बीच का जो गैप है, जो डिफरेंस है, इसे ही बोलते हैं हम क्या, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी। क्या बोलते हैं, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी बोलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In turning moment diagram, the variation of energy above and below the mean resisting torque line is called. अब भाई थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, ये क्वेश्चन इंजीनियरिंग सर्विसेज का पूछा हुआ क्वेश्चन है, यूपीएससी का। अब यहाँ पे यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान से आंसर करिएगा इसको सोच समझ के, इसका आंसर क्या ही हो जाएगा बताइएगा। चलिए डियर आंसर करिए सब फास्ट जल्दी जल्दी। In a turning moment diagram, the variation of energy above and below the mean resisting torque line is called.
क्या बोलते हैं डियर इसे? Yes, it is the maximum fluctuation of energy. Guys समझिएगा एक चीज ध्यान से, जब भी आपको वर्ड लिखा होगा वेरिएशन, क्या लिखा होगा? Variation. In case of flywheel जब भी आपको वर्ड लिखा होगा क्या, लाइक द वेरिएशन, वेरिएशन मतलब क्या होता है? Maximum fluctuation of energy. Variation is itself a maximum fluctuation of energy. क्या बोलते हैं? मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी को हम बोलते हैं वेरिएशन ऑफ एनर्जी। तो इसका आ जाएगा मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी। बताइए, when the T mean minus T mean, when the T minus T mean, ये क्या है? T, T minus T mean is positive, then the flywheel, बताइए dear, when T minus T mean is positive, यानी कि एक्चुअल टॉर्क जो है वो मीन टॉर्क से ज्यादा है और जो ज्यादा टॉर्क है वो फ्लाईव्हील ने स्टोर कर लिया। यार आपको जो टॉर्क चाहिए था मीन, या देखो इसे गाइस हम गाइस हम बोलते हैं रोड टॉर्क या रजिस्टिंग टॉर्क या फिर आपका मीन टॉर्क। आपको टॉर्क यहां तक चाहिए था, लेकिन जो फ्लाईव्हील है, जो आपके इंजन के अंदर टॉर्क का वेरिएशन है ना, वो कुछ ऐसा हो रहा है, ऐसा कुछ वेरिएशन हो रहा है ना, और आपको टॉर्क चाहिए मीन टॉर्क यहाँ पे, तो ये जो एक्सेस टॉर्क है ये है आपका टी मीन और ये है आपका एक्सेस टॉर्क। तो इतना टॉर्क क्या करेगा, फ्लाईव्हील स्टोर कर लेगा, और जब फ्लाईव्हील स्टोर करेगा तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो क्या करेगा फ्लाईव्हील, जब एनर्जी फ्लाईव्हील जब भी स्टोर करेगा उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। जब तभी होता है ना, जब आपके पास पैसा ज्यादा स्टोर हो जाता है तो आप दूसरे को भाव दिखाने लगते हैं ना, अबे तू क्या है, बात बात पे कहते हो कि तू क्या है, तुम ही बताओ ये अंदाजे गुफ्तगू क्या है। तो जब आपके पास पैसा ज्यादा हो जाता है तो आप लोगों को अकड़ दिखाने लगते हैं। जनरली ऐसा ही होता है, क्योंकि आपकी स्पीड बढ़ जाती है, बिल्कुल आपकी स्पीड बढ़ जाती है, है ना। लेकिन ध्यान रखिएगा, जब फ्लाईव्हील स्पीड बढ़ाता है तो अगले ही मोमेंट जब फ्लाईव्हील एक्सेलरेट होता है तो अगले ही मोमेंट फ्लाईव्हील की स्पीड घट जाती है, क्योंकि उसे एनर्जी डिलीवर करनी पड़ती है, क्योंकि कोई भी दुनिया में कोई भी चीज शाश्वत नहीं है, कोई भी चीज परमानेंट नहीं है, फिक्स नहीं है। Coefficient of steadiness of flywheel is same as coefficient of fluctuation of speed, same as coefficient of fluctuation of energy, reciprocal of the coefficient of fluctuation of speed. बताइए सर, तो coefficient of fluctuation of, uh, coefficient of steadiness, guys देखिए, coefficient of fluctuation of speed of flywheel क्या होता है, n1 minus n2 divided by n mean, यही होता है। सो गाइस देखिए यहाँ पे आपका जो आ जाएगा लाइक का, अब इसका जो coefficient of fluctuation of speed ये है और कोएफिशिएंट ऑफ स्टीडीनेस आ जाएगा, इसको मैं एफ से ले लेता हूं, तो कोएफिशिएंट ऑफ स्टीडीनेस क्या आ जाएगा, one upon C F, one upon C F, यानी कि स्टीडीनेस का उल्टा होता है आपका fluctuation of speed, fluctuation of speed का उल्टा होता है स्टीडीनेस। क्लियर? तो ये होता है उल्टा इसका। अगले क्वेश्चन पे आ जाता है the turning moment diagram for, अब इस क्वेश्चन को गाइस ध्यान से पढ़ेगा, ये भी क्वेश्चन इंजीनियरिंग सर्विसेज का ही पूछा हुआ क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से पढ़ेगा और फिर इसका आंसर करेगा। Good evening dear Vijay ji, good evening.
अभी साउंड तो नहीं आ रही ना खटखट वाली, ये कुछ चैटरिंग तो नहीं हो रही? Chatter, nose radius induces chatter, chatter तो नहीं हो रहा, चिट चैट? चलो बढ़िया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Turning moment diagram for a single cylinder double acting steam engine consists of positive and negative loops above and below the average torque line. For positive loop, the ratio of the speed of the flywheel at the beginning and at end of the uh, loop is which of the following. चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए गाइस, आपसे बोला कि टर्निंग मोमेंट डायग्राम है फ्लाईव्हील का, जिसमें कुछ पॉजिटिव लूप्स हैं और कुछ नेगेटिव लूप्स हैं ना। ये आपका पॉजिटिव है और ये आपका नेगेटिव लूप है। अब जरा समझिए कि जब यहाँ पे फ्लाईव्हील, जब फ्लाईव्हील यहाँ पे था, ये स्टेट वन है, ये स्टेट टू है, ये स्टेट थ्री है। जब फ्लाईव्हील वन पे था तो फ्लाईव्हील के पास एनर्जी नहीं थी, फ्लाईव्हील की स्पीड क्या थी? कम। ध्यान से सुनो, जब फ्लाईव्हील वन पे था तो फ्लाईव्हील के पास एनर्जी नहीं थी, फ्लाईव्हील की स्पीड क्या थी? कम। अब फ्लाईव्हील ने एनर्जी स्टोर कर ली, अब ये पहुंच गया टू पे। अब इसकी एनर्जी यहाँ पे क्या है? ज्यादा, और इसकी एनर्जी यहाँ पे क्या है? कम। जब इसकी एनर्जी यहाँ पे कम थी तो फ्लाईव्हील की स्पीड भी कम थी। यहाँ पे फ्लाईव्हील की स्पीड क्या है? ज्यादा है। ज्यादा यानी कि बहुत ज्यादा है, क्योंकि इस एनर्जी, इसने नई नई एनर्जी स्टोर करी है, इसने नई नई एनर्जी स्टोर करी है, है ना। तुम्हारी शोहरत नई नई है, तो इसकी स्पीड क्या हो गई? बढ़ गई। तो क्या पूछा कि for the positive loop the ratio of the speed of the flywheel at the beginning and end. So beginning में क्या है? स्पीड क्या है? कम है। एंड में स्पीड क्या है? ज्यादा है। So less by more is less, less by more is less. अब गाइस कभी आपसे क्वेश्चन पूछ देता है, उल्टा घुमा देगा, आपसे पूछेगा ratio of the speed of the flywheel at the end to the beginning. So end upon beginning पूछेगा तो एंड में ज्यादा है, बिगिनिंग में कम है, तो ज्यादा बाई कम यानी कि ज्यादा आ जाएगा, मोर देन यूनिटी हो जाएगा अगर ये एंड अपॉन इनिशियल पूछा होगा तो। चलिए तो इसका आंसर सभी लोग करते हैं जल्दी जल्दी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है हम लोग। Consider the following parameters: limit of peripheral speed, limit of centrifugal stresses, coefficient of fluctuation of speed and weight of the rim. Which of these parameters are used in calculation of the diameter of the wheel rim? बताइए सर, देखते हैं कौन सही आंसर कर पाता है इसका। Which of the following parameter is used to calculate? कुछ भी आंसर कर देते हो क्या ऐसे ही? कुछ भी कुछ भी कर देते हो, कुछ सोचते भी हो यार। देखो जो पेरिफेरल स्पीड ऑफ फ्लाईव्हील होती है ये क्या होती है? Under root sigma by rho. क्या होती है? Sigma by rho. अब जरा देखिए यहाँ पे लिमिट ऑफ पेरिफेरल स्पीड, ये तो आपको काम आएगी आएगी। देखिए गाइस सेंट्रीफ्यूगल स्ट्रेसेस ये भी आपके काम आने वाली है। Coefficient of fluctuation of speed आपकी किसी काम की नहीं है। Weight of the rim, weight of the rim आप कैसे निकालेंगे?
डेंसिटी क्या होती है? डेंसिटी होती है mass per unit volume. Density होगी मास पर यूनिट वॉल्यूम। क्या होगी? मास पर यूनिट वॉल्यूम। इस वॉल्यूम में क्या आएगा? Area into length, area into length. इस एरिया में क्या आएगा? डायामीटर। यानी कि डायामीटर को कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या चाहिए? ये चाहिए, ये चाहिए और ये चाहिए। आपको coefficient of fluctuation of speed की कहीं जरूरत नहीं है। तो आपका one three four, one two four कहां गया? One two four, one two four आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। थ्री की कोई जरूरत आपको नहीं है। यस, सिंपल क्वेश्चन। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The linear velocity at the mean radius of the flywheel will be given by, I think this is the, I think एक आध क्वेश्चन और होंगे, उसके बाद हम किसी अगले सब्जेक्ट में आ जाएंगे। लीनियर वेलोसिटी यानी कि अभी मैंने आपको बताया लीनियर वेलोसिटी को आप पेरिफेरल वेलोसिटी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस? पेरिफेरल वेलोसिटी भी आप इसे बोलते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं डियर, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अरे क्या बात है अमित जी, बहुत बढ़िया अमित, कांग्रेचुलेशंस डियर, बहुत बढ़िया। अब तो अमित, अब तो दुख नहीं होगा ना, अब तो दुख नहीं होगा ना छोड़ के जाने वाला, अब तो खुश हो, कांग्रेचुलेशंस डियर, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और ऐसे जिंदगी में तरक्की करते रहिए, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर गाइस क्या हो जाएगा? V is equal to under root sigma by rho. अभी मैंने आपको बताया क्या होता है, V is equal to under root sigma by rho होता है। क्लियर? ये क्या है आपका वेलोसिटी है, ये क्या है आपका सेंट्रीफ्यूगल स्ट्रेस है, ये क्या है आपकी डेंसिटी है, this is rho, density of the flywheel material. ठीक भाई, चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, तो थोड़ा सा टाइम लेके आंसर करिएगा। कैलकुलेटिव क्या मतलब, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाइए, इसका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल अमित, भेज देना जरूर, बिल्कुल भेज देना। डिटेल्स मतलब क्या दिखाओगे? पुरानी वाली चैट्स दिखाओगे क्या? वो मत दिखाना डियर, पुरानी वाली चैट्स मत दिखाना, मुझे सिर्फ अपना रिजल्ट भेज देना। चलो, if the rotating mass of a rim type flywheel is the distributed on another rim type of flywheel whose mean radius is half the mean radius of the former, then the energy stored in the latter at the same speed will be. Answer करो भाई, आंसर करो। <laughs> नहीं अमित, बेइज्जती नहीं है तुम्हारी यार, ठीक है, बेइज्जती बिल्कुल नहीं है। चलिए डियर, देखिए आपसे क्या पूछा कि आ, हमारे पास दो फ्लाईव्हील है, समझिए, एक फ्लाईव्हील है जिसकी रेडियस are है और एक की रेडियस है आर बाई टू। इसका पूरा का पूरा मास इसके ऊपर डाल दिया गया, इसका पूरा का पूरा मास इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, ठीक है। तो इसकी जो एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी है वो क्या हो जाएगी? देखिए जो एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी फ्लाईव्हील की होती है गाइस, वो क्या होती है? हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। क्या होती है? Half I omega square. Flywheel जो एनर्जी स्टोर करता है वो रोटेशनल फॉर्म में करता है, so this is basically rotational kinetic energy. क्या होती है? Half I omega square. अब देखिए हाफ तो कांस्टेंट है, ओमेगा की बात यहाँ पे नहीं हो रही है, यानी कि delta E proportional to I, और आई क्या होता है गाइस? एम के स्क्वायर। एम भी क्या है? कांस्टेंट, यानी कि you can say here This delta E is proportional to K square. क्या हो जाएगा? के स्क्वायर। अब के क्या है यहाँ पे? रेडियस ऑफ गायरेशन है, ठीक है। तो देखिए पहले की जो रेडियस ऑफ गायरेशन है, यानी कि जो रेडियस है वो कितनी है यहाँ पे, पहले के लिए देखिए क्या है, आ, के क्या है पहले का आर है, तो E proportional to R square. E one दूसरे का क्या हो जाएगा, E proportional to E two proportional to R by two है, क्या है आर बाई टू, दूसरे की रेडियस हाफ कर दी गई, आर बाई टू का स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा डियर यहाँ पे आर स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा। यानी कि देखिए पहला कितना एनर्जी स्टोर कर रहा है आर स्क्वायर के बराबर, दूसरा कितना कर रहा है आर स्क्वायर बाई फोर, यानी कि दूसरे की जो एनर्जी एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है वो वन बाई फोर हो गई पहले की, क्या हो गई वन बाई फोर हो गई पहले की, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। इसलिए तो अमित बोला हूं मैंने तुमको, जो तुम बोल रहे हो कि सर नौकरी पाने के बाद भी बेइज्जती, बहुत दिन बाद क्लास में आओ तो थोड़ा सा स्वागत तो बनता है ना यार। अब नौकरी पा ही जाओगे तो फिर क्यों क्लास में आओगे, तो जाते जाते कुछ तो पैगाम लेके जाओगे ना। हम्म What is the value of radius of gyration of disc type flywheel as compared to the rim type flywheel for the same diameter? बताइए सर। बहुत बढ़िया। सो गाइस देखिए जो रेडियस ऑफ गायरेशन होती है ना, अगर ये डिस्क टाइप फ्लाईव्हील आप यूज कर रहे हैं, कैसा डिस्क टाइप, और दूसरा होता है रिम टाइप, क्या होता है rim type. So disc type के लिए जो के होता है गाइस वो क्या होता है, रिम टाइप के लिए के बराबर आर होता है, और डिस्क टाइप के लिए क्या होता है, के बराबर होता है आर बाई रूट टू, क्या होता है आर बाई रूट टू। तो जरा देखिए डिस्क टाइप फ्लाईव्हील जो होता है, disc type flywheel as compare to rim type flywheel कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू टाइम्स, इसका है आर, इसका है आर बाई रूट टू, तो कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू टाइम्स, कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू टाइम्स। और गाइस इस क्वेश्चन में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया है, लाइक का, अच्छा आपसे कई बार पूछा गया है कि डिस्क टाइप फ्लाईव्हील का रिम टाइप फ्लाईव्हील के कंपैरिजन में या फिर रिम टाइप का डिस्क टाइप के कंपैरिजन में, तो आप कई बार क्वेश्चन को रटे होते हैं तो आप आंसर जल्दी मार देते हैं, आप कई बार क्वेश्चन को रटे होते हैं तो आप आंसर जल्दी मार देते हैं। तो क्वेश्चन को ध्यान से पूछेगा कि डिस्क का इसके कंपेयर में पूछा है या इसका इसके कंपेयर में पूछा हुआ है, इसको पढ़ के आप आंसर करिएगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अब थोड़ा सा गाइस ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, यानी कि विदाउट कैलकुलेटर आप इसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे, बट स्टिल कोशिश करिए। देखिए ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन आपका MPPGCL में तो नहीं आएगा, नहीं आएगा, और ना ही आरआरबी जेई में आएगा, लेकिन ये क्वेश्चन इतनी बार एग्जाम में पूछा गया विद सेम डेटा, देखो सबको इसका आंसर हट गया, सबको इसका आंसर हट गया। ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा गया एग्जाम में विद सेम डेटा कि हो सकता है क्वेश्चन पूछ भी लिया जाए, क्योंकि जब को बहुत सारा कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जिसपे आप कैलकुलेटर के बिना इसको सॉल्व नहीं कर सकते, और वो क्वेश्चन अगर एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है तो कई एग्जाम में वो क्वेश्चन डायरेक्टली इसे उठा के एज इट इज दे देते हैं, है ना। तो इस क्वेश्चन के लिए भी तैयार रहिए।
For a certain engine having an average speed of, अच्छा आपको बताऊं ये क्वेश्चन एसएससी जेई में पूछा गया है, ये क्वेश्चन एसएससी जेई में पूछा गया है। अब आप सोचो आप बिना कैलकुलेटर के सॉल्व नहीं कर सकते without calculator, but this question has been asked in SSC JE and you know that without calculator you can never ever solve this question. देखिए गाइस, आपसे पूछा है certain engine having an average speed of 1200 RPM, the flywheel approximated as a solid disc is required for keeping the fluctuation of speed within 2% about the average speed. So आपका 2% about the average speed आपको दिया है, यानी कि आपको coefficient of coefficient of fluctuation of speed कितना दिया है 0.02। यहाँ पे देखिए गाइस आपको दिया है coefficient of fluctuation of speed कितना दिया है 0.02, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इंजन का एवरेज आरपीएम दिया है कितना, 1200 आरपीएम दिया है इंजन का, कितना दिया है आरपीएम इंजन का, 1200 आरपीएम यहाँ पे दिया हुआ है। और fluctuation of kinetic energy per cycle found to be 2 kilo joule. अब देखिए यहाँ पे गाइस जो डेल्टा ई होता है ना फ्लाईव्हील का, वो होता है आपका half I omega square into C S. अब देखिए हाफ आपका एज it is, आई क्या होता है एम के स्क्वायर, तो आई हो जाएगा एम इंटू के क्या हो जाएगा डियर, ये कैसा फ्लाईव्हील है देखिए सॉलिड डिस्क, कैसा फ्लाईव्हील है, डिस्क टाइप फ्लाईव्हील, तो I is equal to क्या हो जाएगा एम के स्क्वायर, और के क्या हो जाएगा यहाँ पे R by root two, R by root two. अब देखिए आर बाई रूट टू का square M K square into omega square. अब ओमेगा क्या हो जाएगा two pi into N, N कितना है यहाँ पे 1200 RPM by 60, two pi N by 60 का square into C S, coefficient of fluctuation of speed यहाँ पे कितना दिया है डियर 0.02 यहाँ पे दिया हुआ है। बस आपको इसको कैलकुलेट करना है और आपको यहाँ से वैल्यू निकालनी है गाइस, किसकी, एम की वैल्यू आपको निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे आपको डायमीटर दिया है फ्लाईव्हील का, फ्लाईव्हील का डायमीटर कितना दिया है 1 मीटर। अगर फ्लाईव्हील का डाया 1 मीटर है तो इसकी रेडियस कितना होना चाहिए 0.5, तो आर की जगह रखिएगा 0.5, इस पूरी वैल्यू को कैलकुलेट करिएगा, आपका मास आ जाएगा 51 केजी। और गाइस ये क्वेश्चन अब बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, मैं आपसे फिर से बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन एसएससी जेई में भी बहुत बार पूछा गया है, मतलब एक दो बार पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट भी हुआ है, जबकि आप इसको बिना कैलकुलेशन के सॉल्व नहीं कर सकते, बट ये क्वेश्चन इतना पॉपुलर है फ्लाईव्हील का कि हर जगह उठा के दे ही देते हैं। आइए अब थोड़ा सा इस क्वेश्चन को चेंज करते हैं, लाइक टॉपिक चेंज करते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हो गए फ्लाईव्हील के, तो पूरा सेशन हमारा 15 क्वेश्चन का गया फ्लाईव्हील पे। अब आते हैं कुछ और क्वेश्चन करते हैं, मिक्स्ड क्वेश्चन, और अब लेते हैं क्वेश्चन कुछ प्रोडक्शन के, फिर लाइक थर्मल के, कुछ ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे कवर करते हैं, ठीक है। तो चलिए सब लोग जल्दी जल्दी आंसर करेगा इसका fast. In low carbon steel the presence of small quantities of sulphur. अगर आप सल्फर, अब देखिएगा जब भी आप मटेरियल साइंस पढ़ेगा, मटेरियल साइंस जरूर पढ़ेगा, और उसमें जब मटेरियल साइंस पढ़ेगा तो शॉर्ट नोट बनाएगा। शॉर्ट नोट में आप क्या लिखेंगे कि जैसे आप लिखेंगे यहाँ पे मटेरियल या एडिटिव्स और यहाँ पे इफेक्ट, जैसे आपने लिखा सल्फर क्या बढ़ाता है, मशीनेबिलिटी। क्रोमियम क्या बढ़ाता है, कोरोजन रेजिस्टेंस क्या बढ़ाता है, कोरोजन रेजिस्टेंस। मैंगनीज आप डालेंगे क्या बढ़ाता है, रेजिस्टेंस टू हार्डनेस, यानी कि रेजिस्टेंस टू स्क्रैच, यानी कि हार्डनेस बढ़ाता है। तो ऐसी कोई चीजें आप यहाँ पे इंक्लूड कर लीजिएगा ताकि आपको बाद में जब आपका शॉर्ट नोट रहेगा तो आपको बाद में पढ़ने में फायदा हो जाएगा। ठीक है डियर, चलिए तो जब आप ही low carbon steel, low carbon steel यानी कि जैसे mild steel, low carbon steel, इसमें कार्बन का परसेंटेज कितना होता है, पॉइंट थ्री परसेंट से कम। जैसे माइल्ड स्टील, माइल्ड स्टील क्या होता है, लो कार्बन स्टील, तो क्या बढ़ा देता है, इसकी मशीनेबिलिटी को बढ़ा देता है, मशीनेबिलिटी को बढ़ा देता है सल्फर, इसको क्या क्या कर देता है, मशीनेबल कर देता है सल्फर। आइए सर अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, इसका आंसर करेगा गाइस। देखिए ये भी मैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे मार्क कर रहा हूं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसको देख लीजिएगा। बताइए अब इसका आंसर। चलिए सर आंसर करिए सब लोग फास्ट जल्दी जल्दी। देखिए जब गाइस देखिए कास्ट आयरन है ना, अगर आप कास्ट आयरन में क्या करेंगे, अगर आप सिलिकॉन को ऐड करेंगे, अगर आप कास्ट आयरन में सिलिकॉन को ऐड करते हैं गाइस, तो देखिए कास्ट आयरन के अंदर क्या होता है, ग्रेफाइट के फ्लेक्स बनते हैं। क्या बनते हैं, ग्रेफाइट पत्ते के फॉर्म में, फ्लेक्स के फॉर्म में ऐसा आता है। ग्रेफाइट क्या आता है, फ्लेक्स के फॉर्म में बनता है, लाइक that ऐसा। अब ऐसा पत्ता नहीं बन जाएगा, बट ग्रेफाइट्स क्या बनता है, फ्लेक्स के फॉर्म में प्रेजेंट होता है उसके इंटरनल स्ट्रक्चर में, तो प्रमोट ग्रेफाइट फ्लेक फॉर्मेशन। और एक चीज और, अगर आप मॉल्टन कास्ट आयरन को अगर आप मेल्ट करिए और मॉल्टन मेटल बनाइए कास्ट आयरन का, अगर आप उसमें ऐड करेंगे सिलिकॉन को, तो वो उसकी फ्लूइडिटी को बढ़ाता है। क्या करता है, फ्लूइडिटी को बढ़ा देता है। तो ये जो सिलिकॉन है गाइस, ध्यान रखिएगा सिलिकॉन की प्रॉपर्टी है, ये क्या करेगा, कास्ट आयरन के अंदर फ्लेक के फॉर्मेशन को बढ़ाएगा और क्या करेगा, फ्लूइडिटी को इंक्रीज कर देता है, मॉल्टन मेटल की फ्लूइडिटी को इंक्रीज कर देता है। यानी कि अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल आप कास्ट आयरन है, आप कास्ट आयरन से कास्टिंग कर रहे हैं और अगर आपने उसमें सिलिकॉन मिला दिया तो क्या हो जाएगा, फ्लूइडिटी को बढ़ा देगा। तो दूसरा और तीसरा, दूसरा और तीसरा आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल सही, जिसका जवाब बी है वो बिल्कुल सही है। आइए सर अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। बिल्कुल होगा डियर, उसने क्या बोला सुन रहे हो, उसने बोला कि अगर हम सिलिकॉन ऐड करेंगे तो क्या होगा।
चलो डियर इसका आंसर करो फास्ट सभी लोग जल्दी जल्दी। एनिलिंग, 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 एनिलिंग से क्या करता है गाइस? एनिलिंग क्या करता है? डक्टिलिटी को इंप्रूव करता है, यानी कि एनिलिंग, एनिलिंग क्या करता है? सॉफ्टनेस को बढ़ाता है, डक्टिलिटी को इंप्रूव करता है। नाइट्राइडिंग किसका प्रोसेस है गाइस? तो नाइट्राइडिंग जब हम करते हैं ना तो हम क्या करते हैं? सरफेस की हार्डनेस को बढ़ाते हैं। नाइट्राइडिंग क्या है? सरफेस की हार्डनेस को बढ़ाने का तरीका है। मार टेम्परिंग में हम हार्डनेस बढ़ाते हैं throughout the mass. Martempering में क्या करते हैं? थ्रू आउट द मास, यानी कि आपका कोई शाफ्ट है, कोई स्ट्रक्चर है, तो थ्रू आउट द मास क्या करता है? हार्डनेस को इंप्रूव कर देता है। उसके बाद नॉर्मलाइजिंग क्या होती है? हम एयर में कूल करते हैं इसको और ये क्या करता है? ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन कर देता है। आपका आंसर 4 3 2 1 आ जाएगा। क्या आ जाएगा? 4 3 2 1 आ जाएगा। आइए इसका आंसर करते हैं डियर। यूटेक्टॉइड रिएक्शन बताइए सर, यूटेक्टॉइड रिएक्शन जो होता है वो किस टेम्परेचर पे होता है? चलिए सब लोग फास्ट आंसर करेंगे कि यूटेक्टॉइड रिएक्शन हमारा किस टेम्परेचर पे आपको मिलता है। लकी नहीं डियर, गुस्सा क्यों होंगे भाई? ऐसा तुमने गुस्से वाला कौन सा काम कर दिया तुमसे गुस्सा हो जाएंगे यार। हम्म, चलिए यूटेक्टॉइड रिएक्शन गाइस किस पे होता है? तो आप सब बताइए। यस, क्या होता है? कई जगह देखिए गाइस 723 लिखा होता है और कई जगह 727 लिखा होता है। बहुत सारी बुक में जैसे आप कोई अलग अलग बुक प्रेफर करेंगे तो 723, 727 दोनों लिखा होता है। तो ये दोनों वैल्यू आप ले सकते हैं जो भी ऑप्शन में आपके दिया हुआ है। तो यूटेक्टॉइड रिएक्शन यहां से स्टार्ट होता है, इसे बोलते हैं क्या? 723 को हम बोलते हैं guys lower critical temperature. Lower critical temperature क्या होता है? जहां से किसी भी मटेरियल के अंदर, किसी भी मटेरियल के अंदर चेंजेस स्टार्ट होते हैं। क्या होते हैं? चेंजेस स्टार्ट होते हैं, इसे बोलते हैं लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। आइए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अरे नहीं डियर, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए 18 बाई 8 स्टेनलेस स्टील कंटेन्स। अब स्टेनलेस स्टील जो होता है इसकी एक प्रॉपर्टी होती है गाइस, मैंने आपको कई बार बताया है, आप सुन भी लीजिए, दोबारा मैं आपको बता दे रहा हूं। जो स्टेनलेस स्टील होता है इसमें स्टेन नहीं लगता। क्या नहीं लगता? स्टेन नहीं लगता। इसको हम गाइस बोलते हैं, यानी कि ये ऑक्सीडाइज नहीं होता, इसमें जंग नहीं लगते, इसमें जंग नहीं लगती, इसमें लाइक रस्टिंग नहीं होती, स्टेनलेस होता है, इसमें स्टेन नहीं लगते। तो स्टेन कब लगेगा? जब ये ऑक्सीडाइज होगा। तो ये स्टेनलेस है यानी कि ऑक्सीडाइज नहीं होगा, इसे बोलते हैं इनऑक्सीडेबल। क्या बोलते हैं? इनऑक्सीडेबल स्टील, इसे बोलते हैं इनऑक्सीडेबल स्टील। सो गाइस इंडिया के अलावा बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे स्टेनलेस स्टील को हम बोलते हैं इनऑक्सीडेबल। ये ऑक्सीडाइज नहीं होगा, इस पे जंग नहीं लगेगा, स्टेन नहीं लगेगा। और इन इस इनऑक्सीडेबल को शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं आईनॉक्स स्टील। आईनॉक्स वो नहीं जो पीवीआर आईनॉक्स है, वो सब नहीं है। ये आईनॉक्स स्टील का मतलब होता है गाइस इनऑक्सीडेबल स्टील। इसमें जो क्रोमियम का परसेंट होता है वो जनरली 10.5% से ऊपर होता है। क्रोमियम का परसेंट जनरली 10.5% से ऊपर होता है। ऐसी, ऐसे स्टील को हम बोलते हैं स्टेनलेस स्टील। इसमें क्या होता है? 18% क्रोमियम और 8% निकल। 18% क्रोमियम और 8% क्या होता है? निकल होता है। ऐसे स्टील को हम बोलते हैं stainless steel. Tin based white metals are used where the bearing are subjected to. बताइए fast. Tin based white metal समझते हैं आप? टिन बेस्ड व्हाइट मेटल यानी कि जैसे बैबिट मेटल, जैसे बैबिट मेटल, बैबिट मेटल क्या होता है guys? Babbitt metal, Babbitt metal होता है S N S B C U, tin, antimony और कॉपर का अलॉय। बताइए गाइस आंसर करिए सब लोग फास्ट, जल्दी जल्दी, क्या आंसर आ जाएगा? देखिए डियर, अब इस क्वेश्चन में ना मैं आपको बता दूं एक चीज, इस क्वेश्चन में आपको बता दूं, इस क्वेश्चन एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया एसएससी जेई में, एक बार पूछा गया यूपीपीएससी मतलब इंजीनियरिंग सर्विसेज में। तो जो इंजीनियरिंग सर्विसेज उसका आंसर दिया वो दिया large surface wear. SSC JE ने एक बार दिया था हाई लोड, क्या दिया था? हाई लोड, यानी कि दिस वन डी। लेकिन option D I think correct नहीं है, इसका आंसर ए ही होना चाहिए। सो टिन बेस्ड, देखिए बियरिंग लाइनर में हम बैबिट मेटल का यूज करते हैं, बियरिंग लाइनर में, तो बियरिंग लाइनर में हम बैबिट मेटल का यूज करते हैं और ये उसको सरफेस बियर से भी बचाता है। तो टिन बेस्ड जो व्हाइट मेटल होते हैं उसका बेस्ट आंसर मेरे हिसाब से होना चाहिए large surface wear. Large surface wear के लिए हम क्या करते हैं, टिन बेस्ड व्हाइट मेटल का यूज करते हैं। सो जो करेक्ट ऑप्शन है गाइस, जो according to UPSC this is A, option is A. Clear? Yes. High load भी सही है बट मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर यहाँ पे ए होना चाहिए। दो तीन बार क्वेश्चन पूछा गया और दो तीन बार आंसर ए ही है। देखिए प्रोडक्शन इंजीनियरिंग गाइस बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कंट्रोवर्शियल हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। मैं आपको अगर बताऊं तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे आ, कुछ आठ से दस क्वेश्चन मैंने जो देखा है जिसके आंसर बहुत अलग अलग आते हैं, बट स्टिल कोई बात नहीं। चलिए, alloy steel which is work hardenable and which is used to make blades of bulldozers, bucket wheels and excavators. Excavator समझते हैं आप, जो एक्सकेवेट, जैसे जेसीबी, जेसीबी क्या होता है? एक्सकेवेटर, जो एक्सकेवेशन का काम करते हैं उसे क्या बोलते हैं? एक्सकेवेटर बोलते हैं। बुलडोजर्स, इनकी जो ब्लेड्स होती हैं गाइस, मैंने अभी अभी आपको थोड़ी देर पहले आपको बताया था, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था कि जब हम मैग्नीशियम ऐड करते हैं, मैंगनीज ऐड करते हैं, सॉरी, जब हम मैंगनीज ऐड करते हैं एमएन, तो मैंगनीज क्या करता है, इसकी हार्डनेस को इंप्रूव कर देता है। हार्डनेस यानी कि रेजिस्टेंस टू स्क्रैच को इंप्रूव कर देता है। तो हम इसमें क्या ऐड करते हैं, मैंगनीज आपका इसमें ऐड कर देते हैं, इसमें कार्बन, आयरन और मैंगनीज को ऐड कर देते हैं। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं डियर। आइए इंडस्ट्रियल पे आ जाते हैं थोड़ा सा। In ABC analysis always better control method of inventory control, group A constitutes costly item, what is the usual percentage of such item of the total items? Percentage पूछा है, परसेंटेज, तो यूजुअल परसेंट कितना होता है, ए कैटेगरी आइटम का यूजुअल परसेंट कितना होता है? वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। परसेंटेज पूछा है गाइस, तो आपका एबीसी कंट्रोल में जो आपके ए कैटेगरी के आइटम होते हैं ये सबसे ज्यादा कॉस्टली होते हैं। क्या होते हैं? सबसे ज्यादा कॉस्टली। बी कैटेगरी वाले होते हैं मीडियम, मीडियम कॉस्टली, और जो सी कैटेगरी वाले होते हैं ये होते हैं रद्दी। क्या होते हैं? रद्दी। ये क्या होते हैं? रद्दी कैटेगरी के, यानी कि ये होते हैं स्क्रैप। स्क्रैप यानी कि अबंडेंस मात्रा में होते हैं, बंडल्स में होते हैं। किसमें होते हैं? बंडल्स में। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल आप देखेंगे मॉल वगैरह में आ, रिन, रिन के साबुन दस रुपए वाले, बीस रुपए वाले, मैगी, ये सब लॉट में होती हैं, बहुत सारी क्वांटिटी में होती हैं। और बहुत ज्यादा जो कॉस्टली आइटम होते हैं वो बहुत, जैसे फ्लावर वास, फ्लावर वास जो बहुत महँगा है वो बहुत कम क्वांटिटी में होता है, ज्यादा क्वांटिटी में नहीं होता क्योंकि वो खराब हो जाएगा, है ना। सो गाइस देखिए यहाँ पे जो ए कैटेगरी वाले आइटम होते हैं वो दस से बीस परसेंट होते हैं, और जो आपके बी कैटेगरी वाले होते हैं, बी वाले, वो होते हैं लगभग बीस से तीस परसेंट, और ये होते हैं sixty to seventy, seventy to eighty percent around ये होते हैं, sixty to seventy percent around आपके ये आ जाते हैं। तो आपका ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे दस से बीस परसेंट। आइए गाइस अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आलू प्याज डियर पेरिशेबल आइटम होते हैं, आलू प्याज पेरिशेबल आइटम होते हैं, उनको आप ज्यादा स्टॉक नहीं कर सकते, ज्यादा स्टॉक करेंगे सड़ जाएँगे, that is perishable item. <laughs> चलो, if the annual demand of an inventory becomes half, if the annual demand of an item becomes half, ordering cost double, holding cost one fourth and unit cost twice, then what is the ratio of new EOQ and the earlier EOQ? New EOQ and earlier EOQ. Economic order quantity जो नई बन के आई है और जो पुरानी वाली है उसका रेशियो क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया। तो देखिए गाइस, अर्लियर EOQ क्या हो जाएगा? EOQ यानी कि पुराना वाला, तो पुराना वाला तो वही है two D C naught by C H. अब अर्लियर वाला देखते हैं क्या आ जाएगा। अर्लियर वाला, न्यू वाला क्या आ जाएगा? न्यू वाला आ जाएगा EOQ, new लिख देता हूं, स्टार टू इंटू डी। देखिए टू इंटू डी, डिमांड क्या हो गया? हाफ हो गया, इसको मैं लिख दिया D by two into C naught, ordering cost क्या हो गई? डबल हो गई, two D into C naught, C naught कितना हो गया? ट्वाइस हो गया, डिवाइड बाय होल्डिंग कॉस्ट कितनी हो गई? वन फोर्थ, तो सी एच बाई क्या हो गया? फोर। अब जरा ध्यान से देखिएगा गाइस, यहां पर, यहाँ पे ये टू से टू कैंसिल, ये चार जाएगा ऊपर, क्या जाएगा? फोर यहाँ पे आ जाएगा, बाकी यहाँ पे क्या बचेगा? Two D C naught, same two D C naught, under root four, under root four का मतलब टू आ जाएगा, टू आ जाएगा पूरा फैक्टर, बाकी सेम रहेगा, ये और ये सेम है, बस यहाँ पे फैक्टर क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा, सो आंसर आ जाएगा आपका टू। अब से क्या पूछा है? New by old, new by old क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा, that is D option, option D will be correct. बहुत बढ़िया बच्चे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Inter arrival times at a tool crib are exponentially distributed with an average time of 10 minute and the length of the service time is 6 minute, assumed to be exponential. The probability क्या है? Probability, the probability that a person arriving at that booth will have to uh, will have to wait, will have to wait. बताइए इसका आंसर।
यानी कि एक टूल का क्रिब है जिसपे जो टूल आ रहे हैं उनके बीच का इंटर अराइवल टाइम 10 मिनट है और टूल का जो सर्विस टाइम है गाइस वो 6 मिनट है, है ना। टूल का जो इंटर अराइवल टाइम है वो 10 मिनट है, यानी कि हर 10 मिनट के बाद एक नया टूल आ जा रहा है सर्विस के लिए, और जो टूल का आपका सर्विस टाइम है वो कितना है, 6 मिनट है। तो आपसे पूछा है कि ये प्रोबेबिलिटी बताइए कि जो टूल आएगा उसको वेट करना पड़ेगा, जो टूल आएगा उसको वेट करना पड़ेगा। गाइस बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। मान लीजिए कोई टूल 1 बजे आता है, लिसन सपोज that कोई टूल आपका 1 बजे आ रहा है, लाइक 1 पीएम पे कोई टूल आ रहा है ना। अब अगला टूल कब आएगा, एक बज के दस मिनट पे, यानी कि एक टूल आया यहाँ पे, न्यू टूल आया, और ये कितने देर तक रहेगा, 10 मिनट तक। अगला टूल कब आएगा, एक बज के दस मिनट पे। और ये जो टूल, ये जो टूल आया है गाइस, इसकी सर्विसिंग में कितना टाइम लगेगा, 6 मिनट। कितना लग रहा है, 6 मिनट। तो मान लीजिए अगर जब ये टूल सर्विस हो रहा है ये कितना टाइम ले रहा है, 6 मिनट। अगर उसी टाइम पे कोई नया टूल आ गया, दूसरा टूल आ गया, तो ये कितना वेट करना पड़ेगा इसको, 6 मिनट तक वेट करना पड़ेगा। इसके बाद इसकी सर्विस स्टार्ट होगी। तो 10 मिनट टोटल टाइम है, उसमें से 6 मिनट इसको वेट करना पड़ेगा, यानी कि 6 बाई 10 कितना आ जाएगा, 60% इसको वेट करना पड़ेगा, 60% इसको वेट करना पड़ेगा। प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं, म्यू बाय लैम्डा। म्यू क्या है, सर्विस टाइम, 6, लैम्डा क्या है आपका अराइवल रेट, यानी कितना आ जाएगा, 60% आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। चलो गाइस बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एक कैप्स्टन लेथ है, क्या है, capstan lathe is used to use is used for mass production in batches of 200 a particular component। यानी कि कोई कैप्स्टन लेथ है जो 200 के लॉट बना रही है एक बार में, 200 की बैच प्रोडक्शन कर रही है एक बार में। डायरेक्ट मटेरियल की जो कॉस्ट है वो 4 रुपए है एक पीस का, जो डायरेक्ट लेबर की कॉस्ट है वो 3 रुपए है एक पीस का, और जो ओवरहेड कॉस्ट है वो 400% है लेबर कॉस्ट का। आपको बताना कि प्रोडक्शन की कॉस्ट कितनी है एक पीस की। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, एक पीस की प्रोडक्शन की कॉस्ट कितनी है गाइस? तो सब लोग जल्दी जल्दी आंसर करेंगे इसका, फास्ट। इतना दिमाग नहीं लगाना डियर, इतना टफ क्वेश्चन नहीं है, दिमाग लगाएं, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट क्या है, 4 रुपए है। लेबर की कॉस्ट कितनी है, 3 रुपए, और जो ओवरहेड है वो कितना है, लेबर की कॉस्ट का 400%। तो आप मुझे ये बताइए सर कि मटेरियल की जो प्रोडक्शन की कॉस्ट है वो कितनी है? Yes, the answer is 19। Answer कितना आ जाएगा, 19 आ जाएगा डियर। देखो डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट कितनी है, 4 रुपए, लेबर की कितनी है, 3 रुपए, प्लस ओवरहेड, यानी कि फैक्ट्री में ओवरहेड कॉस्ट कुछ और लग रही है, कोई बाहर जा रहा है कुछ खाना पीना खा के आ गया, मतलब आपने उसे 10 रुपए दिया, 100 रुपए दिया, बोला कि यार एक काम करना, एक दस, आपने 20 रुपए पकड़ा दिया, बोला कि यार एक काम करो एक फेविक्विक ले आना, तो फेविक्विक ले आया पांच रुपए का, पंद्रह रुपए का समोसा खा गया, तो समोसा किसमें आ गया, ओवरहेड कॉस्ट में आ गया ना, वो खा गया समोसा, आप क्या ही कर लोगे अब उसके, ऐसा तो नहीं उसके मुंह में हाथ डाल के समोसा निकाल लोगे, अब खा गया तो क्या कर लोगे। तो ये क्या गया, ओवरहेड कॉस्ट में आ गया, कितना आ गया ओवरहेड कॉस्ट, कितना आ गई लेबर की चार सौ परसेंट यानी कि बारह रुपए, तीन का चार सौ परसेंट बारह, तो बारह तीन पंद्रह और चार कितना हो गया, उन्नीस रुपए हो गया। आपकी एक पीस की कॉस्ट कितनी हो गई, उन्नीस रुपए। कंपनी को भी टेंशन नहीं है क्योंकि कंपनी कस्टमर से वसूल लेगी, कंपनी को भी कुछ टेंशन नहीं है, कंपनी वसूल लेगी कस्टमर से। चलिए गाइस, इसका आंसर आपको करना है। दो तीन एक्टिविटीज आपको दिया है क्रिटिकल पाथ नेटवर्क में, जैसा कि आपको दिखाया गया है। अर्लीस्ट और latest occurrence time in event के आपको दिए हुए हैं नोड पे, आपको टोटल फ्लोट बताना है एक्टिविटी ट्वेंटी थर्टी का। एक्टिविटी ट्वेंटी थर्टी यानी कि यहां से यहां तक टोटल फ्लोट आपको बताना हुआ है, आपको टोटल फ्लोट गाइस यहां पे बताना हुआ है, टोटल फ्लोट आपको बताना है। सर बताइए क्या आ जाएगा इसका आंसर, बताइए sir. Very good, total float आपका आ जाएगा पांच। देखिए देखिए डियर, टोटल फ्लोट क्या होता है आपका, टोटल फ्लोट आपका होता है earliest start time minus late start time, या फिर earliest finish time minus late finish time. जैसा भी आप लगा लें, अर्लीस्ट स्टार्ट टाइम कितना है दस मिनट, और late start time, sorry late start time कितना है पंद्रह मिनट, और अर्लीस्ट स्टार्ट टाइम कितना है दस मिनट। सो ये आ गया पंद्रह माइनस दस, या तो आप यहां से लीजिए पंद्रह माइनस दस, या, या तो यहां से ट्वेंटी थ्री माइनस एटीन, तब भी कितना आ जाएगा पांच आ जाएगा। So earliest late start time minus earliest start time, या फिर late finish time minus earliest finish time, आप कुछ भी लगा लीजिए, आपका आंसर पांच ही आएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। In PERT and CPM network dummy activities, PERT और सीपीएम नेटवर्क में जो डमी एक्टिविटीज होती हैं गाइस वो क्या करती हैं? पर्ट और सीपीएम में जो डमी एक्टिविटीज होती हैं वो क्या करती हैं बताओ भाई। पर्ट समझते हो ना, पर्ट जो होता है गाइस वो थ्री टाइम एस्टिमेट पे बेस्ड होता है, लाइक आपका ऑप्टिमिस्टिक, पेसिमिस्टिक और मोस्ट लाइकली टाइम। और एक्सपेक्टेड टाइम कैसे निकालते हैं, T naught plus four T M plus T P by six से निकालते हैं। और सीपीएम जो होता है गाइस वो क्रिटिकल पाथ मेथड है, वो एक सर्टेन टाइम पे बेस्ड है। और क्रिटिकल पाथ कौन सा पाथ होता है, ध्यान रखिएगा, क्रिटिकल पाथ वो पाथ होता है पूरे नेटवर्क का सबसे लॉन्गेस्ट पाथ, उसे बोलते हैं क्रिटिकल पाथ, जिसपे टाइम सबसे कम लगता है। पाथ सबसे लॉन्गेस्ट है लेकिन टाइम सबसे कम ले, ले रहा है, उसे बोलते हैं क्रिटिकल पाथ। तो क्या करते हैं, ये जो आपका डमी एक्टिविटीज होती हैं ये सिर्फ लॉजिक को प्रिजर्व करती हैं, यानी कि नेटवर्क डायग्राम को क्लोज करती हैं। ये कोई टाइम कोई रिसोर्सेज का यूज, कोई टाइम और कोई रिसोर्स कंज्यूम नहीं करती, ये सिर्फ नेटवर्क को क्लोज करती है, प्रेसिडेंस को सेटिस्फाई करती है, लाइक जो आपका डायग्राम है उसको सिर्फ क्लोज करती है, है ना। और इसको हम कैसे दिखाते हैं, डॉटेड लाइन से दिखाते हैं। डमी एक्टिविटीज को हम डॉटेड लाइन से दिखाते हैं और ये क्या करती हैं, सिर्फ लॉजिक को प्रिजर्व करती हैं, डायग्राम को क्लोज करती हैं। पर्ट और CPM network dummy activities क्या करती हैं? लॉजिक को क्लोज करती हैं। आइए इस क्वेश्चन पे आते हैं। The crank and connecting rod of steam engine are 10 centimeter and 40 centimeter long respectively. The crank rotates clockwise with an angular velocity of 10 radian per second. The velocity of point C on the crank. अब velocity of point C, देखिए point C crank पे यहाँ है और आपसे पूछा है कि क्रैंक की जो वेलोसिटी है पॉइंट C की वो कितनी आ जाएगी, बताइए सर। तो पॉइंट C की वेलोसिटी कितनी आ जाएगी? वेरी गुड गाइस, बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी आंसर कर दीजिए इसका। हम्म, बहुत बढ़िया। Crank and connecting rod of a steam engine are 10 centimeter and 40 centimeter long respectively. The crank rotates clockwise with an angular velocity of 10 radian per second. The velocity of point C, देखिए velocity of point C guys यहाँ पे क्या आ जाएगा? Velocity of point C क्या आ जाएगा? V is equal to R omega. क्या आ जाएगा? V is equal to R into omega, R into omega. अब रेडियस कितनी है गाइस? 10 सेंटीमीटर। 10 सेंटीमीटर का मतलब होता है 0.1 मीटर इंटू ओमेगा कितना है? ओमेगा आपका कितना दिया है? 10 radian per second, 10। So 0.1 metre radius या 10 सेंटीमीटर और ओमेगा कितना दिया है? 10 रेडियन पर सेकंड। तो कितना आ जाएगा आपका? आ जाएगा 1 मीटर पर सेकंड। कितना आ जाएगा? 1 मीटर पर सेकंड। आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Consider the consider a pin joint four bar mechanism as shown in figure. एक फोर बार मैकेनिज्म आपको दिया है जो जिसमें पिन ज्वाइंट लगे हैं, यानी कि सारे टर्निंग पेयर हैं, रिवोल्यूट पेयर हैं, और आपको ये पूछा है इनमें से कौन से सेंटर ऐसे हैं जो परमानेंट आईसी हैं। <coughs> कौन से सेंटर ऐसे हैं डियर जो परमानेंट आईसी हैं? कौन से सेंटर ऐसे हैं डियर जो परमानेंट आईसी हैं? बताइए, देखते हैं कौन आंसर कर पाता है। कौन से सेंटर ऐसे हैं डियर जो परमानेंट आईसी हैं? दिख रहा है ना फिगर में? बी, दीपक कह रहे हैं डी। देखिए गाइस, आईसी हमारे तीन टाइप के होते हैं। आईसी हमारे तीन टाइप के होते हैं। एक होते हैं fix perm fix I centre, fixed I centre, यानी कि जो अपनी जगह से कहीं हिलेंगे नहीं, जो अपनी जगह से कहीं हिलेंगे नहीं उसे बोलते हैं फिक्स्ड आईसी। तो इसमें जो आंसर देखिए यहाँ पे आई फोर, I one four और I one two, ये क्या है? फिक्स्ड आई सेंटर है। मैकेनिज्म चाहे जैसे भी मूव करे ये यहीं पर रहेंगे, इसे बोलेंगे फिक्स्ड आईसी। ये और ये, तो ये है वन टू और वन फोर, ये क्या है? फिक्स्ड आई सेंटर। क्या है? फिक्स्ड आई सेंटर। अब मैकेनिज्म में कुछ सेंटर ऐसे होते हैं जो होते हैं परमानेंट आई सेंटर। क्या होते हैं? परमानेंट आई सेंटर, यानी कि ज्वाइंट तो बना रहेगा, ज्वाइंट तो बना रहेगा, लेकिन वो मूव होते रहेंगे। आपको दिखेगा फिजिकली, आपको दिखेगा, आप प्रैक्टिकली आप you can visualise that, you can touch that centre and that will rotate during the motion. इसे बोलते हैं परमानेंट। जैसे I three four और I two three, I two three को आप टच भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, इसे फील भी कर सकते हैं, लेकिन जब मोशन होगी तो ये आई सेंटर चेंज होंगे। एक बार ये यहां आएगा कहीं, एक बार यहां आएगा, आई सेंटर चेंज होते रहेंगे। लाइक ड्यूरिंग मोशन, अभी आई सेंटर यहां है, अभी आई सेंटर यहां जाएगा, फिर आई सेंटर यहां, आई सेंटर यहां जाएगा। तो ये दिख तो रहे हैं, है परमानेंट ज्वाइंट है, ज्वाइंट तो परमानेंट है, बट ये सेंटर चेंज हो रहे हैं, है ना। इसे बोलते हैं आ, परमानेंट आईसी। क्या बोलते हैं? परमानेंट आई सेंटर। अब कुछ सेंटर गाइस ऐसे होते हैं जो वर्चुअल होते हैं, जो आपको दिखते नहीं है, जो जिसको आप प्रैक्टिकली देख नहीं सकते, प्रैक्टिकली आप इसको विजुअलाइज नहीं कर सकते, और ये पूरे मोशन के दौरान चेंज होते रहेंगे। इसे बोलते हैं वर्चुअल आईसी, या फिर I one three और आई टू फोर, ये होते हैं neither fix nor permanent eye centre. Neither fix, ना तो फिक्स है, नॉर परमानेंट, ना ही परमानेंट है आई सेंटर। तो ये I one four और आई, देखिए I one three और टू फोर, ये क्या है? नीदर फिक्स नॉर परमानेंट, ये क्या है? फिक्स। और ये क्या है? दोनों क्या है गाइस? परमानेंट आईसी। ये क्या है? परमानेंट आईसी, आई टू थ्री और I three four, ये है आपकी permanent IC. Option B correct हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए सर अगले क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी जल्दी। आंसर सब लोग करेंगे गाइस, फास्ट तरीके से आंसर करेगा जल्दी जल्दी। एक इन्वोल्यूट पीनियन है, इन्वोल्यूट पीनियन और गियर मैश में है दोनों, और आपको बताना है कि both have the same size of addendum, then there will be an interference between, यानी कि इन्वोल्यूट दोनों है और दोनों में साइज अडेंडम का सेम है, अडेंडम का साइज सेम है, तो इंटरफेरेंस किसके बीच में होगा? इंटरफेरेंस किसके बीच में यहां पे होने वाला है? बेहतरीन, बहुत बढ़िया। सो गाइस देखिए, अगर दोनों का अडेंडम का साइज सेम है तो जो गियर होगा ना, ये गियर है और ये आपका मान लीजिए पीनियन है, दोनों के अडेंडम का साइज तो सेम है, बट गियर का जो बेस सर्किल होगा, गियर का जो पिच सर्किल रेडियस है वो ज्यादा बड़ी होगी। गियर की पिच सर्किल रेडियस ज्यादा बड़ी होगी क्योंकि गियर का पिच सर्किल क्या है, ज्यादा डायमीटर का, तो गियर का पिच सर्किल रेडियस क्या होगा, बड़ा। तो अगर गियर का पिच सर्किल रेडियस बड़ा होगा तो ओवरऑल टूथ की जो लेंथ होगी गियर की वो ज्यादा बड़ी होगी। तो गियर का जो ये फ्लैंक है ना, गियर का जो फेस है, ये पीनियन के फ्लैंक तक जल्दी पहुंच जाएगा क्योंकि दोनों का अडेंडम सेम है, लेकिन ओवरऑल लेंथ गियर के टूथ की बड़ी है क्योंकि गियर का पिच सर्किल बड़ा है। तो गियर का जो फेस है ना, ये ये है गियर का अडेंडम, ये इसके फ्लैंक तक जल्दी पहुंच जाएगा और यहीं पे इंटरफेरेंस होगा। ऑप्शन ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए गाइस यहाँ पे सेशन को एंड करते हैं और टाइम भी हो चुका है हमारे क्लास का, सेशन को एंड करते हैं यहाँ पे, और इसके बाद आपसे मिलेंगे फिर कल सुबह की अपनी क्लास में, लाइक आपसे मिलेंगे कल सुबह 9:15 पर। तो जो बच्चे नए हैं जिनको पता नहीं है गाइस, हमारी डेली क्लास होती है 9:15 पर, मास्टर क्लास टेस्टबुक के ऐप पर होती है। उसके बाद हमारी क्लास होती है 1:30 पीएम, ये भी टेस्टबुक के ऐप पर ही होती है, आप यहाँ पे आ जाइएगा। और डेली क्लास होती है हमारी 7 से 8, ये आरआरबी की होती है गाइस। और उसके बाद 8 से 9 क्लास होती है, ये होती है आपका MPPGCL के लिए, ठीक है, जो अभी क्लास चल रही थी। ओके सो चलिए गाइस, बहुत शुक्रिया आप सबका सेशन में आने के लिए, thank you so much session को ज्वाइन करने के लिए और इतने अच्छे कमेंट करने के लिए। और जो बच्चे नए हैं गाइस वो मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर फॉलो करेंगे। टेलीग्राम चैनल फॉलो करने से गाइस आपको बहुत ज्यादा फायदा हो जाता हो जाता है। यहाँ पे आपको मिल जाती है बहुत सारी स्टडी नोट, पीडीएफ वगैरह सब यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाती है। तो ये है मेरा टेलीग्राम का लिंक, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। टेलीग्राम का लिंक आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये है मेरा टेलीग्राम का लिंक, Rahul Mishra sir test book और testbook engineering को आप ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। और गाइज ये हमारा MPPGCL का पूरा पैटर्न है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ये डेली क्लास हमारी टेस्ट बुक के लाइक यूट्यूब चैनल पर यहीं पे चलती हैं, तो आप इसको डेली ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइज अगर आप चाहते हैं टेस्ट बुक की सुपर कोचिंग का कोई भी कोर्स लेना जिसमें आपको बहुत सारे study note, PDF, previous year के क्वेश्चन विद प्रॉपर सॉल्यूशन मिल जाते हैं, सारे फैकल्टीज के इंडिविजुअल फैकल्टीज के आपको लेक्चर मिलते हैं। देखिए इसमें आपको बहुत सारे एडवांटेज है, आपको स्टडी नोट्स मिल जाते हैं, मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, प्रैक्टिस सेशन मिल जाते हैं और क्विक डाउट सॉल्विंग सेशन भी मिल जाता है। ये सब आपको मिलता है बहुत ही इकोनॉमिक कॉस्ट पे अगर आप यूज करते हैं ये कोड RMISHRA। तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया होगा AEJ मैकेनिकल का, उसके नीचे जाइए, बाय नाउ करिए, उस पर AEJ Mechanical का लिंक पे जाइए, बाय नाउ करिए और ये कोड यूज करिए आर मिश्रा, और ये सारा ऑफर आपको मिल जाएगा। 25% से थर्टी फाइव थर्टी परसेंट तक का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा और कुछ एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। ये सारे कोर्सेज, वीडियो कोर्सेज और सारे लाइक क्वेश्चन बैंक आपको वहाँ पे विद प्रॉपर डिटेल सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, ठीक है गाइस। चलिए फिर आपसे मुलाकात होगी कल इसी समय 7 से 8 और 8 से 9 तक इसी चैनल पर। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए और ऐसी जिंदगी में अपना नाम रोशन करते रहिए, ठीक है guys. Thank you so much, have a good day, love you all.